हेलो एवरीवन, आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मसाला chicken biryani की रेसिपी, जिसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएंगे। छः किलो मसाला chicken biryani बनाएंगे और ये बीस लोगों के लिए काफ़ी होंगे। बहुत ही खुशबूदार, मज़ेदार और इतनी सारी biryani जो है वो हम घर में बनाकर तैयार कर लेंगे घर के मसालों के साथ। तो यहाँ पर मसालों का परफेक्ट मैंने मेजरमेंट दिया हुआ है, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो एक बेहतरीन biryani घर पर बना लेंगे। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चिकन ले लिया है और ये चिकन हमारा तीन किलो है, जिसे अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। अब इसमें सात टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं। पंद्रह से बीस हरी मिर्ची है जिसे मैंने कूट लिया है, ये यहाँ पर हमें ऐड कर देना है। और अब तैयार करते हैं खुशबूदार मसाला, जिसमें मैंने यहाँ पर ज़ीरा थ्री टेबल स्पून ले लिया है, सौंफ मैंने वन एंड हाफ टेबल स्पून लिया हुआ है, शाही ज़ीरा वन टेबल स्पून लिया हुआ है, बड़ी इलायची थ्री अदद ले लिया है और लौंग हमने वन टेबल स्पून लिया हुआ है, आधा टुकड़ा जायफल का ले लिया है, चक्री फूल चार पीसेस लिया हुआ है, जावित्री पाँच से छः टुकड़ा मैंने लिया हुआ है। आप अक्खा लें तो ती, तीन टुकड़ा ही ले लें, क्योंकि यहाँ पर मैंने छोटे छोटे पीसेस में लिया हुआ है। हरी इलायची जो है सोलह से पंद्रह पीस में लिया हुआ है। दालचीनी आधा इंच के टुकड़ों में मैंने पाँच टुकड़े ले लिए हैं। वन टेबल स्पून यहाँ पर मैंने काली मिर्च ले लिया है। अब इसका पाउडर मस बना लेते हैं, ग्राइंड कर लेते हैं। तो देखिए मसालों को मैंने यहाँ पर ग्राइंड कर लिया है। अब ये मसाले हमें इसमें ऐड कर देना। इन मसालों के साथ बहुत खुशबूदार मज़ेदार biryani बनकर तैयार होगी। अब कुछ पाउडर मसाले लेते हैं, जिसमें मैंने धनिया पाउडर पाँच टेबल स्पून ले लिया है, लाल मिर्च पाउडर थ्री टेबल स्पून लिया हुआ है, कश्मीरी मिर्च powder one and half table spoon है, हल्दी पाउडर वन टीस्पून है और इनको यहाँ पर ऐड कर देना है। और उसके बाद हमें यहाँ पर नमक डाल देना है। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए। और उसके बाद हमें यहाँ पर ऐड कर देना है दही। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश दही, घर की बनी हुई दही लिया हुआ है, तो दो कप मैंने यहाँ पर दही ऐड कर दिया है। आप वज़न में देखेंगे तो ये 500 ग्राम हमारी दही है। अब सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से हमें चिकन में लगा लेना है, ताकि मसाले जो है वो बोटियों पर बहुत अच्छी तरीके से लग जाएं। तो मसाले हमारे यहाँ पर अच्छी तरीके से लग चुके हैं। तो अब इसे दो घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देते हैं, क्योंकि जितने टाइम तक हम इसे रखेंगे उतनी ज़्यादा टेस्टी biryani बनेगी। तो अब लिया मैंने यहाँ पर एक और पोट और उसमें डाल देते हैं तेल। तो यहाँ पर 300 सौ एम एल तक जो है वो तेल ऐड कर दीजिए और उसकी के बाद इसमें हमें घी डाल देना है। तो यहाँ पर सात टेबल स्पून मैंने देसी घी लिया है। घी से जो है biryani बहुत अच्छी बनती है, बहुत इसका टेस्ट बढ़ जाता है। और इसे गर्म होने के बाद इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डाल देते हैं, चार इलायची डाल देते हैं और तीन टुकड़े दालचीनी के डाल देते हैं और चार ही अदद हमें यहाँ पर तेज़पत्ता डाल देना है। कलर चेंज हो जाने के बाद इसमें प्याज ऐड कर देना है। तो प्याज यहाँ पर मैंने बारह मीडियम साइज़ की ले ली है, जिसे बारीकी के साथ मैंने कट कर लिया है। और अब इसे हमें भून लेना है, गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो प्याज हमारी यहाँ पर गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब हमें इसमें डाल देना है टमाटर। तो यहाँ गोलाई में कट करके मैंने पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर ले ली है। अगर आप इसे वज़न में देखें तो ये पाँच सौ ग्राम है। और अब इसे अच्छी तरीके से हमें इसे भी भून लेना है ताकि टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएँ। तो ये देखिए टमाटर भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस अब हमें इसमें ऐड कर देना है चिकन। तो हमने मैरिनेट होने के लिए दो घंटे के लिए चिकन रख दिया था, वो चिकन अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है।
और इसे अच्छी तरीके से इसमें हमें चला लेना है ताकि जो है ये प्याज, टमाटर वगैरह बहुत अच्छी तरीके से इसमें लग जाए। तो एक बार बहुत अच्छी तरीके से इसे चला लें। तो यहाँ पर मैंने मिक्स कर दिया है और अब इसे कवर कर देते हैं और इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो आइए इसे चेक कर लेते हैं। तो बीच बीच में मैंने इसमें चमचा चलाती रही हूँ और देखिए यहाँ पर हमारी ये पककर जो है चिकन तैयार हो चुका था। यहाँ पर ये अस्सी परसेंट तक हमारे चिकन जो है कुक हो चुके हैं। तो हमें इसे इतना ही पकाना था। तो अब हम इसे इसी तरह खोलकर पकाएंगे क्योंकि इसमें ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा दिख रही है। तो ग्रेवी को थोड़ा सा थिक होने तक हमें पकाना है, लेकिन इसे खोल कर ही पकाना है, नहीं तो चिकन हमारे बहुत ज़्यादा गल जाएंगे। तो आइए इसे एक बार चला लेते हैं। तो ये देखिए इसकी ग्रेवी जो है वो थिक हो चुकी है जितना हमें चाहिए। तो बस अब ये हमारा जो biryani का कौरमा है वो बनकर तैयार है। तो इसे रखते हैं साइड में। और अब लिया मैंने एक बड़ा पोट और उसमें डाल दिया सात से आठ लीटर पानी। और पानी में ही हमें यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है थ्री टेबल स्पून और कुछ तेज़ पत्ते डाल देना है। और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने ज़ीरा ले लिया है, वन टीस्पून काली मिर्च लिया हुआ है, चार पाँच से छः मैंने यहाँ पर इलायची डाल दिया है। और यहाँ पर नमक भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर छः टेबल स्पून मैंने नमक भी डाल दिया है और इसे कवर कर देते हैं। आप यहाँ पर पानी में नमक चख सकते हैं क्योंकि जो है चिकन का नमक हमें चिकन में डालना है और पानी चावलों का नमक हमें इस पानी में डालना है। तो यहाँ पर मैंने एक घंटे के लिए बासमती राइस लेकर भिगा दिया है। तो छः तीन किलो मैंने बासमती राइस जो है उसमें भिगा दिया है। तो एक घंटे के लिए मैंने भिगाया हुआ है। अब ये हमें इसमें ऐड कर देना है। जब पानी में उबाल आने लगे तो हमें चावल को ऐड कर देना है। अब इसे एक बार चला लेते हैं और अब इसे कवर कर देते हैं और इसे पकने देते हैं। एक कनी रहने तक हमें चावलों को पका लेना है। तो आइए इसे चेक कर लेते हैं। चावल को सिर्फ हमें नब्बे परसेंट तक कुक करना है, पूरी तरीके से नहीं पकाना है। तो इसे हमें चेक कर लेना है। तो ये देखिए ये हमारी एक कनी है, मैंने इसे दिया है। तो ये देखिए पूरी तरीके से ये कुक नहीं है। अब इसका पानी छान लेते हैं। तो इसका पानी छान कर एक तह मैंने यहाँ पर पहली तह जो है वो चावलों की लगा दी है। और अब उसके ऊपर हमें तली हुई प्याज ऐड कर देना है और उसी के साथ हमें इस पर जो है धनिया और पुदीना के पत्ते ऐड कर देना है। और उसके बाद हमें यहाँ पर सालन की जो है एक तह लगा देनी है जो हमने कौरमा बनाकर तैयार किया था। तो वो सालन एक पूरी तह यहाँ पर हमें बिठा देनी है। तो और उसके बाद वापस हमें इसमें चावलों की दूसरी लेयर लगानी है। इसी तरह के इसे प्याज और जो धनिया के पत्ते हैं ये डालते हुए हमें हमने यहाँ पर तीन लेयर बनाई है। और उसके बाद इसमें हमने फूड कलर ले लिया है और फूड कलर में मैंने केवड़ा एसेंस डालकर इसे डाल दिया है। तो ऑरेंज फूड कलर यहाँ पर लिया हुआ है और साथ ही मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर भी ले लिया है और ये भी हमें इसमें ऐड कर देना है। दो कलर में इसे बनाएंगे, बढ़िया सी ये हमारी biryani दिखने में भी जितना ये टेस्टी होगी खाने में उतना दिखने में भी होगी। और इसे एक कपड़े को मैंने डालकर इसके ऊपर लीड लगा दिया है और इसे स्लो फ्लेम कर कर उस वक्त तक हमें इसमें दम पे ले लेना है biryani जब तक कि इसमें अच्छी तरह से स्टीम ना बन जाए। तो आइए इसे चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर बहुत अच्छी स्टीम जो है हमारी इसमें आ चुकी थी, इसमें भाप आ चुका था। तो अब इसे देखिए, मैं आपको दिखाऊं तो हमारी मसाला biryani कितनी मज़े की दिख रही है और बहुत ही मज़ेदार इसका टेस्ट था। और जितने लोगों ने भी खाया इसे बहुत ज़्यादा पसंद किया। आप बनाएंगे तो आपके मेहमान भी बहुत पसंद करेंगे। तो आइए करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए मज़ेदार हमारी biryani बनकर तैयार है, इसे मैंने सर्व कर लिया। तो बहुत ज़्यादा टेस्टी ये biryani बनती है, इसके मसाले वगैरह जो है वो बहुत परफेक्ट डले हुए हैं। आप इस बार ईद पर जो है ये biryani ज़रूर बनाएं, आपको बाहर से मंगाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें।